उनके पेट पे आप देख सकते हैं ज्वारा, ध्यान से देखिए इस पे कितनी सारी। नीचे में आप देख सकते हैं जो पलंग है वो है दोस्तों कीले का। पास में थी तभी से लट का आना चालू हो गया था। और ये आम झूलनी है, नीचे में आप देख सकते हैं। और ये है दोस्तों उनका घर, आंगन। तो दोस्तों सबसे पहले आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। और दोस्तों आज हम आ पहुंचे हैं छत्तीसगढ़ के अंतर्गत कातरो ग्राम, जो कि durg से पंद्रह किलोमीटर की दूरी पे है, जहां रहती है kuwari mata और जिनकी कहानी अद्भुत है, अविश्वसनीय है। तो चलिए वहां पे जाते हैं जहां पे kuwari mata रहती है। तो ये है दोस्तों कुंवारी माता जी का घर। तो दोस्तों सामने में आप जो घर देख रहे हैं ये है kuwari mata का घर। तो चलिए अब अंदर जाते हैं और आप सभी को kuwari mata का दर्शन कराते हैं और उनकी जो अद्भुत कहानी है वे आप सभी को बताते हैं। तो यहाँ से जाते हैं और इधर साइड है आंगन और इधर बैठती है दोस्तों kuwari mata. चलिए दर्शन करते हैं सबसे पहले। जैसा कि दोस्तों आप सामने देख सकते हो kuwari mata जो है वो लेटी हुई है और उनके पेट पे आप देख सकते हैं ज्वारा और नीचे में आप देख सकते हैं जो पलंग है वो है दोस्तों कीले का। यहाँ पे आप सभी ध्यान से देख सकते हैं कि कितने धारेदार कीले हैं और ये पूरा कीले का पलंग है। और इस पे दोस्तों कुंवारी जो माता है वो नौ दिनों तक बिना अन्न और जल को ग्रहण किए ऐसे ही लेटी रहती है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं उनका चप्पल, और ध्यान से देखिए इस पे कितनी सारी कीले लगी हुई है जिसमें खूब धार है और इसी को पहन करके माता रानी जो है वो चलती है। और इनकी जो रहस्यमय कहानी है वो अद्भुत है। तो चलिए अब बात करते हैं इनके रहस्यमय कहानी के बारे में। तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि kuwari mata का अभी वर्तमान उम्र मात्र बाईस साल की है और दो हज़ार उन्नीस से वे इस तरह अपने पेट पर ज्वारा बोना चालू की है। माता का असली नाम विनेश्वरी साहू है और अभी इनकी शादी नहीं हुई है, इसलिए लोग इन्हें kuwari mata करके पुकारते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं फोटो दो हज़ार उन्नीस का है, चैत नवरात्रि का। और दोस्तों दो हज़ार उन्नीस से जो kuwari mata है वे अपने पेट पर ज्वारा बोना चालू की है। मिली जानकारी के अनुसार इनके सर पर जब ये छठवीं सातवीं क्लास में थी तभी से लट का आना चालू हो गया था और नवरात्रि पे एक दिन अचानक लट प्रकट हो गया और तब से जो भक्ति है वो और ज़्यादा दिखने लगी। और अभी वर्तमान में माता रानी को देख सकते हैं, इनका रूप नौ दिनों तक नवरात्रि में अन्न जल को त्याग करके इसी अवस्था में रहती है, न तो कुछ खाती है न कुछ पीती है। और बात करें बाकी दिनों की तो नवरात्रि के बाद दोस्तों ये नॉर्मल रहती है। और इनका दोस्तों दिव्य दरबार भी लगता है, सोमवार, गुरुवार और रविवार को तीन दिनों तक दिव्य दरबार लगता है, जिसमें भक्तों की समस्या को सुनती है और उसका समाधान निकालती है kuwari mata. और बात करें पढ़ाई की तो माता रानी मात्र आठवीं क्लास तक पढ़ी है और उसके बाद छोड़ दी है पढ़ाई, क्योंकि भक्ति में लीन हो गई, इस वजह से इनका पढ़ाई छूट गया। तो यह है दोस्तों kuwari mata की अद्भुत कहानी। और बाहर में है दोस्तों इनका झूला, तो चलिए उसे भी जा करके देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ सामने आप देख सकते हैं झूला, और ये आम झूला नहीं है, नीचे में आप देख सकते हैं कील लगा हुआ है, पूरे किले से बनी हुई झूले। तो इसमें माता रानी जो है झूलती है जब उनको माता आता है तो। और ये है दोस्तों उनका घर, आंगन, आप देख सकते हैं। और इधर साइड है किचन, और ये है दोस्तों उनकी मम्मी। और ये है kuwari mata की अद्भुत रहस्यमयी कहानी। तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और अगर आपके मन में कुछ सवाल उठता है तो आप हमें comment करके बताइए। धन्यवाद।